नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है satyam Srivastava. Let's get education में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ट्वेंटी थर्ड मई के मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ को। कैसे क्या रहेगा सेशन हम लोग इन डिटेल डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किस वर्ष तक प्रधानमंत्री वय वंदना योजना बढ़ा दिया गया है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर टू, यानी 31 मार्च 2023 तक प्रधानमंत्री वय वंदना योजना को बढ़ा दिया गया है। आइए हम लोग इस योजना को थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। चलिए देखते हैं। देखिए, प्रधानमंत्री वय वंदना योजना P M V V Y, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है आपके लिए। इसमें आपसे पूछ लेगा P M V V Y में वाई का मतलब क्या होता है, तो वाई का मतलब तो सारे लोग योजना जानते हैं, लेकिन अगर आपसे पूछ ले वी का मतलब क्या होता है तो आपको बताना होगा वंदना होता है या व्यय होता है, ठीक है। तो इस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप होता है। चलिए देखते हैं। भारत सरकार द्वारा विशेष रूप से 60 वर्ष या उससे अधिक की आयु के वरिष्ठ नागरिकों के लिए घोषित पेंशन योजना है, ठीक है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये, 60 वर्ष तथा उससे अधिक के आयु के लोगों के लिए ये पेंशन योजना है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब देखते हैं इसकी जो न्यूनतम शर्तें हैं। देखिए, न्यूनतम प्रवेश आयु कहने का मतलब है कम से कम वह व्यक्ति 60 वर्ष तक की उम्र को पूरा कर चुका हो। अधिकतम प्रवेश की कोई आयु ही नहीं दी गई, यानी मिनिमम वो क्या हो, 60 वर्ष के पार हो या 60 वर्ष का हो, और अधिकतम कोई भी सीमा इसमें नहीं दी गई है। ध्यान दीजिएगा, पॉलिसी की अवधि 10 वर्ष, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पॉलिसी की अवधि 10 वर्ष है। निवेश की सीमा प्रति वरिष्ठ नागरिक 15 लाख रुपए, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि 15 लाख रुपए एक नागरिक, 15 लाख रुपए एक नागरिक के द्वारा जमा किए जाएंगे। ध्यान दीजिएगा, इसमें ऋण की भी सुविधा है। ध्यान दीजिएगा, अगर आपकी जो पॉलिसी है वो 3 वर्ष की पूरी हो चुकी है, पॉलिसी 3 वर्ष की अगर पूरी हो चुकी है तो इसमें आपको ऋण भी क्या करेगी सरकार, ऋण उपलब्ध कराएगी। और कितना ऋण उपलब्ध कराएगी, 15 लाख का 75%, 15 लाख का 75% आपको ऋण भी इसमें उपलब्ध कराएगी सरकार। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट है भारतीय जीवन बीमा निगम लिमिटेड एलआईसी, इस योजना को संचालित करने का एकमात्र विशेषाधिकार दिया गया। ये बहुत अच्छी बात है कि जो इसका विशेषाधिकार है वो एलआईसी के पास है, इसलिए थोड़ी सी ये हम लोग यूं कह लें बहुत ज़्यादा विश्वसनीय ये अपने लिए बन जाएगी क्या, प्रधानमंत्री वय वंदना योजना को, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। देखिए, सरकार ने कोणार्क सूर्य मंदिर और कोणार्क शहर के 100% सौरकरण के लिए योजना शुरू की है, ठीक है, वह किस राज्य में स्थित है? अब यहाँ से आपसे पूछ रहा है जो कोणार्क का सूर्य मंदिर है, कोणार्क का सूर्य मंदिर है वह किस राज्य में स्थित है, तो वो आपके उड़ीसा राज्य में स्थित है। मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट चीज है। ओके, देखिएगा, जो कर्नाटक है, कर्नाटक के जो सीएम है वो है बी एस येदियुरप्पा। कर्नाटक के कौन है सीएम? बी एस येदियुरप्पा जी हैं। और जो यहाँ के गवर्नर है वाजू भाई वाला। गवर्नर कौन है यहाँ के? वाजू भाई वाला है। मध्य प्रदेश के तो सारे लोग जानते हैं शिवराज सिंह चौहान, कुछ टाइम पहले कमलनाथ जी थे और इनका तख्ता पलट करके जो शिवराज सिंह चौहान जी क्या बन गए, यहाँ के सीएम बन गए हैं। और जो यहाँ के गवर्नर है वो है लालजी टंडन। गवर्नर कौन है यहाँ के? लालजी टंडन है। नेक्स्ट है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के जो सीएम है वो है उद्धव ठाकरे। महाराष्ट्र के सीएम कौन है? उद्धव ठाकरे हैं। और जो यहाँ के गवर्नर है वो भगत सिंह कोश्यारी जी हैं। कौन है? भगत सिंह कोश्यारी जी हैं। नेक्स्ट है जो गुजरात, ध्यान दीजिएगा, जो आपका गुजरात है, गुजरात में विजय रूपाणी जी सीएम है। कौन है सीएम यहाँ के? विजय रूपाणी जी हैं। और जो यहाँ के गवर्नर है वो है आचार्य देवव्रत। गवर्नर कौन है यहाँ के? आचार्य देवव्रत जी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अच्छा, उड़ीसा की बात यहाँ पर हुई तो उड़ीसा देख लेते हैं। नवीन पटनायक जी यहाँ के सीएम है। कौन है? नवीन पटनायक जी यहाँ के सीएम है। और जो यहाँ के गवर्नर है वो है गणेशी लाल। गवर्नर कौन है यहाँ के? गणेशी लाल है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा, most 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 important news है। अच्छा, ध्यान दीजिएगा, अभी हम लोगों ने मध्य प्रदेश की दो चार स्कीम देखी थी, जैसे एफआईआर आपके द्वारा हम लोगों ने ये स्कीम देख रखी थी, ठीक है। महाराष्ट्र की हम लोगों ने देखी थी शिव भोजन योजना, गुजरात की थी वाली धीकरी योजना, ठीक है। तो इस तरह से आपको चीज़ों को ध्यान रख के चलना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में प्रवासी श्रमिकों को ले जाने के लिए तत्पर योजना शुरू की गई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है, तो ये शुरू की गई कहाँ पर? रांची में शुरू की गई है तत्पर योजना प्रवासी श्रमिकों को ले जाने के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा जो ऑप्शंस आपने रखे हैं बहुत ही चुनिंदा ऑप्शन रखे हैं। ये जो ले है इसमें international yoga day, international yoga day का समारोह रहेगा, आपको पता है हर साल कहीं ना कहीं अलग वेन्यू रहता है योग का। ओके, जो आपका बेंगलुरु है इस इसमें इसरो का हेडक्वार्टर है तो सबको पता है, इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में तो सबको पता है, बच्चा बच्चा जानता है। बट यहाँ पर एरो इंडिया एग्जीबिशन रहेगा, ये आपके काम की बात है। ओके, तो यहाँ पर क्या रहेगा? एरो इंडिया एग्जीबिशन रहेगा। ओके, नेक्स्ट जो है ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर वाराणसी की हम लोग बात कर लेते हैं। जो वाराणसी है, वाराणसी से इंदौर अभी थर्ड कॉरपोरेट ट्रेन, या हम लोग यूं कह लें तेजस जो ट्रेन थी, हालांकि उसका नाम था काशी महाकाल, उसका क्या नाम था? काशी महाकाल ट्रेन थी, ये प्राइवेट ट्रेन थी, ये चली थी कहाँ से? वाराणसी टू इंदौर रूट पर चली थी। अच्छा, लखनऊ तो काफ़ी फेमस है यहाँ पर, आपको पता है अभी जल्दी में डेफ एक्सपो रहा था, यहाँ पर क्या रहा था? डिफेंस एक्सपो रहा था, तो इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, डोपिंग रोधी नियमों का उल्लंघन करने के लिए नाडा द्वारा अंतिम रूप से किसको निलंबित किया गया है? यहाँ पर आपका ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर पाँच, यानी सविता कुमारी और अंकिता सिसोदिया, इन दोनों को जो है नाडा के द्वारा किस निलंबित कर दिया गया है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अच्छा, यहाँ पर देखिएगा जो प्राची चौधरी और जुमा खातून है, प्राची चौधरी और जुमा खातून, इनको भी अभी क्या सस्पेंड कर दिया गया था, इनको भी क्या कर दिया गया था? सस्पेंड कर दिया गया था। और ये मध्यम दूरी की धावक हैं, क्या है ये? मध्यम दूरी की धावक है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा, ये सब क्या है? मध्यम दूरी की धावक है, प्राची चौधरी और जुमा खातून, और इनको डोपिंग रोधी एजेंसी यानी जिसको हम लोग नाडा कहते हैं, उसने क्या कर दिया, बैन कर दिया है। ओके, हम लोग आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने किसानों के कल्याण के लिए समावेशी कार्यक्रम मी अन्नपूर्णा, मी अन्नपूर्णा शुरू की है? ठीक है, यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपका आंसर बनेगा महाराष्ट्र ने, यानी महाराष्ट्र सरकार ने मी अन्नपूर्णा कार्यक्रम शुरू किया है। महाराष्ट्र की एक और स्कीम है शिव भोजन योजना। महाराष्ट्र की कौन सी स्कीम है? शिव भोजन योजना है, तो सबको पता है। अच्छा, अब यहाँ पर बात हुई जो असम की, तो असम की है अपोनार अपोघर स्कीम। क्या है अपोनार अपोघर स्कीम है, धनवंतरी स्कीम है, है ना, धनवंतरी स्कीम है, अभिनंदन स्कीम है और उत्तरन स्कीम है। ठीक, और भी जितनी भी स्कीम है मैंने एक वीडियो में पढ़ा रखा है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं, आप लोग उसको बड़े आराम से देख सकते हैं। अच्छा, नेक्स्ट जो है झारखंड, ये तो रट गया होगा बिल्कुल से, नीलांबर पीताम्बर योजना है ना, नीलांबर पीताम्बर जल जल समृद्धि योजना, बिरसा हरित ग्राम योजना, बिरसा हरित ग्राम योजना है, और एक और था वीर शहीद फोटो हो खेल, वीर शहीद फोटो हो खेल योजना आपके कहाँ की है? झारखंड की है। नेक्स्ट अभी हम लोगों ने महाराष्ट्र की देखी, मी अन्नपूर्णा हो गया, शिव भोजन योजना हो गई। ठीक है, बिहार, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, a plant for love, a plant for love initiate इसने लिया था ताकि लोग पेड़ों को कम काटें। ठीक है, जो छत्तीसगढ़ है ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ पर राजीव गांधी न्याय योजना, कौन सी राजीव गांधी न्याय योजना ट्वेंटी फर्स्ट मई को चलाई गई थी। ट्वेंटी फर्स्ट मई को उनका जो है जयंती पड़ता है, उसी दिन जो है इस दिन चलाया गया था, कौन सा, राजीव गांधी न्याय योजना चलाई गई थी छत्तीसगढ़ राज्य सरकार के द्वारा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की Bundesliga primary football league Covid 19 lockdown के बाद फिर से शुरू होने वाला प्रमुख खेल कार्यक्रम बना? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन रहेगा ऑप्शन नंबर एक यानी जर्मनी, ऑप्शन नंबर एक यानी जर्मनी के द्वारा ये शुरू किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये जरूर पूछा जाएगा कि हो सकता है फुटबॉल लीग का नाम ना दे दे, लेकिन किस देश में है ये आपको नाम दे करके पूछ सकता है। अच्छा, यूके की बात हुई तो यूके के बारे में जान ले, देखिएगा 2022 के क्या होंगे, 2022 के कॉमनवेल्थ गेम, 2022 के कॉमनवेल्थ गेम यही हेल्ड होंगे। जो आपका यूएसए है, यूएसए में एलेवेंथ वर्ल्ड गेम, यूएसए में क्या होंगे, एलेवेंथ वर्ल्ड गेम होंगे। अच्छा, जो आपका नेक्स्ट है बांग्लादेश, ध्यान दीजिएगा बांग्लादेश अंडर 19, बांग्लादेश में अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप होगा, अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप होगा। ओके, जो आपका नेक्स्ट है दक्षिण अफ्रीका, ध्यान दीजिएगा अफ्रीका यहाँ पर रह गया, दक्षिण ही है, दक्षिण अफ्रीका होगा टी ट्वेंटी, दक्षिण Africa T twenty world cup, T twenty world cup महिलाओं वाला यहाँ पर हेल्ड करेगा। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज थी। नेक्स्ट है अलीबाबा के सह संस्थापक का नाम क्या है जो सॉफ्ट बैंक के निदेशक मंडल से इस्तीफा देंगे? तो यहाँ पर आपका सीधा सा आंसर बनेगा आंसर नंबर तीन, यानी जैक मा जी जो अलीबाबा के सह संस्थापक हैं वह सॉफ्ट बैंक के निदेशक मंडल से क्या दे देंगे? इस्तीफा दे देंगे। अच्छा, यहाँ पर देखिएगा जो आपका ऑप्शन है यावोन फेरेल और सेली मैकनमारा, इनको अगर आपको याद होगा तभी प्रिट्जकर प्राइज से सम्मानित किया गया था। यावोन फेरेल और सैली मैकनमारा को प्रिट्जकर प्राइज से सम्मानित किया गया था। और जो आपके हेलल फुस्टेनबर्ग और ग्रिगोरी मार्गुलिस, इनको 2020 का एबल प्राइज मिला था। क्या मिला था? 2020 का एबल प्राइज मिला था। जो एबल प्राइज होता है ये मैथमेटिक्स में सबसे हाईएस्ट ऑनर होता है। तो किसको मिला था? हिलेल फुस्टेनबर्ग और ग्रिगोरी मार्गुलिस को। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये न्यूज़ थी। ओके, नेक्स्ट है, किसने इंडियन स्टील एसोसिएशन के अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बनेगा सीधा सा आंसर टू, यानी सुमन बिल्ला जी ने। ठीक है, एक्चुअली में यहाँ पर आंसर नंबर वन होगा। यहाँ पर दिलीप ओमन जी ने जो है इंडियन स्टील एसोसिएशन के अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला। यहाँ पर आंसर नंबर एक होगा। ठीक है, क्योंकि जो आपके सुमन, एक सेकेंड, ये जो आपके सुमन बिल्ला जी, ध्यान रखिएगा, सुमन बिल्ला जी यूएनडब्ल्यूटीओ, कहाँ पर? यूएनडब्ल्यूटीओ में ये डायरेक्टर हैं। ठीक है, जो आपके टी एस त्रिमूर्ति जी हैं, टी एस त्रिमूर्ति जी ये यूएन में इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव हैं, परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं। कौन से? T S Tirumurti ji. M Ajit Kumar ji, ये क्या है? ये सीबीआईसी, ये क्या है? सीबीआईसी के हेड हैं, सीबीआईसी के ये हेड है। ठीक है, ये सीबीआईसी का मतलब होता है central board of indirect taxes commission. ठीक है, तो ये सीबीआईसी के हेड है कौन? एम अजीत कुमार जी। नेक्स्ट जो आपके हैं आलोक शर्मा जी, ध्यान दीजिएगा, Alok Sharma ji COP 26, COP 26 जो कॉन्फ्रेंस होगी उसके हेड बनाए गए हैं कौन? आलोक शर्मा जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोकेटेसी माजोरो किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है? देखिएगा 24 घंटे के भीतर भीतर ही लेसोथो ने एक प्रधानमंत्री ने जैसे इस्तीफा दिया, दूसरे प्रधानमंत्री को वहां पर बिठा दिया। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। मोकेटेसी मजेरो ने अभी लेसोथो के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है। अच्छा, अब ध्यान दीजिएगा जो किर्गिस्तान है, मैं सिर्फ ऑप्शन इसलिए लेकर आया हूं ताकि आप लोगों का जितना भी युद्ध अभ्यास है वो सारा रिवाइज हो। जो किर्गिस्तान है, भारत के साथ की एक एक्सरसाइज होती है जिसका नाम है खंजर। खंजर होती है किर्गिस्तान के साथ में। कजाकिस्तान में प्रबल दोस्तक होती है, कजाकिस्तान के साथ क्या होती है? प्रबल दोस्तक होती है। और जो आपका यूएई है, यूएई के साथ में डेजर्ट ईगल होती है। क्या होती है? डेजर्ट ईगल होती है। और म्यांमार के साथ में आपकी इम्बेक्स होती है। तो इस चीज को आप लोग ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज है। ओके, नेक्स्ट देखिए मिजोरम। जो मिजोरम है आज हमारा स्टेट है, फॉर्मेशन हुआ था 20 फरवरी 1987 को।
और जो इसकी कैपिटल है वो है आइजॉल। कैपिटल क्या है इसकी? आइजॉल है। गवर्नर यहाँ के पी एस श्रीधरन पिल्लई। डिस्ट्रिक्ट है एट। यहाँ के सीएम है जोरामथंगा जी। लोकसभा की सीट है एक, राज्यसभा की सीट है एक। ऑफिशियल लैंग्वेज है मिजो, इंग्लिश और हिंदी। बॉर्डर स्टेट है Tripura, Assam and Manipur. Border country है बांग्लादेश एंड म्यांमार। अब इसको हम लोग मैप से बहुत अच्छे से रीड करेंगे। ओके, फिर यहाँ पर देखते हैं फोंगपुई नेशनल पार्क है, यहाँ पे मॉरलैंड नेशनल पार्क है, दामफा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, थॉरलैंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और क्वानंग लंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ठीक है। लेथंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है और नोंगपुई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, पोरलैंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और park Tawi wild life sanctuary most important, ये पूछा गया था हाल के एग्जाम, इसलिए मैंने इसको थोड़ा सा बड़ा, बड़ा लिखा हुआ है, ठीक है। और टोकालो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहाँ के जो डांस फॉर्म है वो चेरा और खुल्लम है। ओके, नेक्स्ट यहाँ देखिएगा आपका जो म-, अ, मिजोरम है यहाँ पर है और हम लोग इसको थोड़ा सा जूम करके देखते हैं, ठीक। ये देखिए आपका ये मिजोरम हो गया और मिजोरम जो है, ठीक है, देखिए जो मिजोरम है, मिजोरम सबसे पूरे ये मणिपुर के साथ में बॉर्डर शेयर करता है, किसके साथ में बॉर्डर शेयर करता है? ये मणिपुर के साथ में बॉर्डर शेयर कर रहा है, है ना। और यहाँ पे देखिएगा असम के साथ में बॉर्डर शेयर कर रहा है, यहाँ पर ये त्रिपुरा के साथ में बॉर्डर शेयर कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पर ये म्यांमार के साथ में बॉर्डर शेयर कर रहा है और यहाँ पर ये देखिए बांग्लादेश के साथ में बॉर्डर शेयर कर रहा है। तो जो आपके बॉर्डर स्टेट है वो है एक मणिपुर हो गया, एक असम हो गया और एक हो गया त्रिपुरा। और जो बॉर्डर कंट्री है वो दो है आपका, कौन सा? म्यांमार और बांग्लादेश, दो बॉर्डर कंट्री है। ओके, तो ओवरऑल ये रहा आज आपका session. Thank you for watching full video. Thank you, thank you, thank you.